Another day another recipe. Hello friends, तो आज हम papaya bananashake बनाएंगे। उसके लिए हमने एक बनाना लिया है और कुछ papaya हमने इस तरीके से रफली कट कर लिया है। तो आप कैसे भी कट कर लीजिए, कैसे भी पीसेस ले लीजिए, सब ग्राइंड ही हो जाना है। उसके लिए हमने मिक्सर ग्राइंडर जार लिया है और उसमें ये papaya के पीसेस कट करके डाल दिए हैं। तो अब हम क्या करेंगे, बनाना को आप उसी वक्त छीलिएगा जब आपने बिल्कुल shake बनाना हो, क्योंकि बनाना बहुत जल, जल्दी काला हो जाता है। तो साथ ही में आप कैसे भी कट कर लीजिए, बीच में से कट लगाकर रफली कट कर लीजिए। और साथ ही में हमने एक गिलास chilled दूध का इस्तेमाल किया है और हम शुगर का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं। बनाना papaya मीठा ही होता है, उसकी जगह हम थोड़ा सा हनी डालेंगे। हमने टू स्पून हनी का इस्तेमाल किया है इसमें। तो ये shake बहुत हेल्दी हो जाने वाला है। तो चलिए अब लिड लगाकर हम इसको ग्राइंड कर लेते हैं। ये देखिए, ये टेक्सचर आया है। आप चाहें तो ऐसे ही सर्व कर दीजिए, बट हम क्या करेंगे, हमने American nuts ice cream ली है और इसका इस्तेमाल हम करेंगे। यह भी मीठी होती है, तो एक scoop भरकर हम नीचे डालेंगे पहले गिलास में। तो देखिए इसमें काफ़ी सारे American nuts होते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं जब हर बाइट में आएँ। तो अब आप अपना जो shake बनाया था उसको पोर कर दीजिए और थोड़ा सा ग्लास खाली रखिए, क्योंकि ऊपर भी हम American nuts ice cream डालने वाले हैं। तो आप जितनी भी ice cream डालें, ओवरलोडेड कर दें, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो वैसे तो इसमें नट्स होते हैं, फिर भी आप चाहें तो ऊपर dryfruits डाल सकते हैं। ये टोटली आप पे डिपेंड है, बट हाँ देखने में बहुत अच्छा लगता है। और मैंने rose syrup का इस्तेमाल किया है, थोड़ा सा ऊपर से ये डाल दें तो कितना टेम्पटिंग लग रहा है ना, और पीने में भी बहुत यमी है।
तो लीजिए, ये हमारा banana papaya shake with American nuts ice cream के साथ बनकर रेडी हो गया है। तो आप कब बना रहे हैं? तो आप प्लीज़ बनाएं इसको, बहुत हेल्दी हेल्दी shake है। और कमेंट सेक्शन में आप फीडबैक ज़रूर दें अपना। और मिलते हैं फिर एक और नई रेसिपी के साथ।